Welcome back everyone, welcome to Civil Services Study practice set number 671 है UPPCS के लिए, और प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम Modern History के प्रश्नों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सारे टेस्ट का रिवीजन करते रहिएगा हर दिन। चलिए तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और इनको कालानुक्रम सजाइए। गांधी इरविन समझौता, भगत सिंह को फांसी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन और दूसरा गोलमेज सम्मेलन। देखिए गांधी इरविन समझौता तो 5 मार्च 1931 का है, ठीक है, और भगत सिंह को फांसी 23 मार्च 1931, तो पहले पे ये होगा, दूसरे पे ये होगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन ये भी 1931 का ही है, लेकिन कब का? यह है 26 मार्च 1931, 26 से 29 मार्च 1931, तो ये तीसरा हो गया। और दूसरा गोलमेज सम्मेलन तो बिल्कुल एंड में ही है साल के, ठीक है, सितंबर 1931 में, तो ये चौथा हो गया। तो एग्जैक्ट 1 2 3 4 हो गया, सीक्वेंस से लगाएँ। तो गांधी इरविन समझौता हुआ था 5 मार्च 1931 को, भगत सिंह को फांसी सुखदेव और राजगुरु के साथ 23 मार्च 1931 को शहीद हो गए तीनों। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन 26 से 29 मार्च 1931 और दूसरा गोलमेज सम्मेलन 7 सितंबर से 1 दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर, सॉरी इकतीस तक चला था, और इसमें कांग्रेस ने भी भाग लिया था केवल दूसरे गोलमेज सम्मेलन में। तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले व्यक्ति का नाम क्या है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। बहुत पूछते हैं उस प्रश्न को। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। उन्नीस सौ उनतीस में नागपुर में संपन्न All India Trade Union Union Congress की अध्यक्षता किसने की थी? उसी ने ही की थी जिन्होंने उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, ठीक है। और नागपुर में भी All India Trade Union Congress की स्थापना की, सॉरी अध्यक्षता की जवाहरलाल नेहरू ने। तो उन्नीस सौ उनतीस में नागपुर में महाराष्ट्र के संपन्न हुआ था All India Trade Union Congress का अधिवेशन, जिसकी अध्यक्षता की थी जवाहरलाल नेहरू ने। और नागपुर अधिवेशन में ही साम्यवादियों एवं सुधारवादियों में मतभेद के कारण All India Trade Union Congress का विभाजन भी हुआ और इस अधिवेशन में नेहरू रिपोर्ट की आलोचना की गई। अतः दक्षिणपंथी इससे अलग हो गए और उन्होंने एन एम जोशी और बीवी गिरी के नेतृत्व में इंडियन ट्रेड यूनियन फेडरेशन का गठन किया। किसका गठन किया? इंडियन ट्रेड यूनियन फेडरेशन का गठन किया एन एम जोशी और बीवी गिरी ने मिलकर। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। मुस्लिमों के लिए एक पृथक देश की मांग प्रथम बार एक निश्चित अभिव्यक्ति कहाँ हुई थी?
1930 के मुस्लिम लीग के इलाहाबाद अधिवेशन में इकबाल के अध्यक्षीय भाषण में, ठीक है, मोहम्मद इकबाल के अध्यक्षीय भाषण में, पहले ही है। तो मुसलमानों के लिए एक पृथक देश की पहली बार एक निश्चित अभिव्यक्ति 1930 के मुस्लिम लीग के इलाहाबाद अधिवेशन में इकबाल के अध्यक्षीय भाषण में हुई थी, मोहम्मद इकबाल के। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किसे भारत का साम्यवाद का उच्चतम पुजारी कहा गया है? किसे भारत में साम्यवाद का उच्चतम पुजारी किसको कहा गया बताइए? अशोक मेहता, आचार्य नरेंद्र देव, एम आर मसानी या फिर जवाहरलाल नेहरू। साम्यवाद का उच्चतम पुजारी जवाहरलाल नेहरू को कहा गया है। तो देखिए, पंडित जवाहरलाल नेहरू के विचारों में मार्क्सवाद सहित समाजवाद का विश्लेषण और व्याख्या मिलती है। नेहरू के समाजवादी रुझान के विषय में जनता को दिग्भ्रमित करने के लिए तत्कालीन यूनाइटेड प्रोविंसेस के प्रचार विभाग द्वारा कम्युनिस्टिक लाइक्स और डिसलाइक्स, ठीक है, नाम से एक पर्चा छापा गया था, जिसमें नेहरू को साम्यवाद का पुजारी के रूप में वर्णित किया गया था। तो जवाहरलाल नेहरू को कहा गया है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। भारतीय इतिहास में 6 अप्रैल 1930 की तिथि जानी जाती है, ये तो पता ही होगा आपको, ठीक है। प्रथम गोलमेज सम्मेलन तो अप्रैल की तो बात कही है, ठीक है, सितंबर अक्टूबर नवंबर की डेट है। गांधी इरविन समझौता पता चल गया 5 मार्च उन्नीस सौ इकतीस, जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस का, 6 अप्रैल 1930 की घटना महात्मा गांधी द्वारा दांडी मार्च। तो 6 अप्रैल 1930 को महात्मा गांधी ने दांडी में एक मुट्ठी नमक हाथ में लेकर सिविल नाफरमानी आंदोलन यानी सविनय अवज्ञा आंदोलन को प्रारंभ किया। और सुभाष चंद्र बोस ने गांधी जी के इस अभियान की तुलना नेपोलियन के अल्वा से पेरिस की ओर किए जाने वाले अभियान से की थी। देखिए, एक अंग्रेजी समाचार संवाददाता ने खिल्ली उड़ाते हुए कहा है गांधी जी की, क्या सम्राट को एक केतली में पानी उबालने से हराया जा सकता है? इसी के बिहाफ में, मतलब इसी के प्रत्युत्तर में गांधी जी ने क्या कहा? गांधी महोदय समुद्री जल को तब तक उबाल सकते हैं जब तक कि डोमिनियन स्टेटस नहीं मिल जाता। ठीक है, सीधे पलटवार किया गांधी जी ने। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। 1928 में गठित इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग के अध्यक्ष कौन थे पूछ रहा है। 1928 में गठित इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग के अध्यक्ष थे Srinivasa Iyengar, option number C.
तो देखिए, स्वतंत्र भारत लीग यानी the Independence for India League की स्थापना हुई थी 30 अगस्त 1928 को। एस श्रीनिवास अयंगर को इसका अध्यक्ष बनाया गया था, जबकि जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस को सचिव के रूप में नियुक्त किया गया था। ठीक है, अध्यक्ष पूछा इसलिए उत्तर क्या है? श्रीनिवास अयंगर। अगर सचिव पूछ लेता तो उत्तर कुछ और होता। ठीक है, नेहरू और बोस। इस लीग ने अपने अंतिम उद्देश्य के रूप में ब्रिटिश सरकार को पूर्ण स्वराज्य या पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की थी। अंतिम उद्देश्य के रूप में, ठीक है, ब्रिटिश सरकार से पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की थी the Independence for Indian League ने। 30 अगस्त 1928 में स्थापना, अध्यक्ष हैं श्रीनिवास अयंगर, सचिव हैं जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस। ठीक है, और इसी मांग को जो है ये अगले ही साल उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में भी दोहराते हैं पंडित नेहरू। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की पहली बैठक कहाँ हुई थी? कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की पहली बैठक हुई थी पटना में। तो देखिए, इंग्लिश हिंदी में बोलते हैं इसको कांग्रेस समाजवादी पार्टी, यानी कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना 1934 में आचार्य नरेंद्र देव, जयप्रकाश नारायण, मीनू मसानी और अशोक मेहता के प्रयत्नों से की गई थी और इस दल का पहला सम्मेलन 1934 में पटना में हुआ था, यानी पहली बैठक कब हुई इसकी? 1934 में ही पटना में। अब कांग्रेस समाजवादी दल की स्थापना तो हो गई, अगर ये पूछ ले कि ये इसकी जो पहली बैठक हुई थी उसमें अध्यक्षता किसने की थी, ठीक है, तो वो एक अलग प्रश्न है। महासचिव कौन था, वो एक अलग प्रश्न है। ठीक है, तो अध्यक्ष थे आचार्य नरेंद्र देव और जयप्रकाश नारायण थे महासचिव, याद रखिएगा। सॉरी, जयप्रकाश नारायण थे अध्यक्ष और नरेंद्र देव थे महासचिव। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का पूर्ण अधिवेशन कहाँ हुआ? कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का पहला पूर्ण अधिवेशन, देखिए पहली बैठक तो पटना में हो गई और जो पहला पूर्ण अधिवेशन हुआ इसका वो हुआ था बम्बई में। तो कांग्रेस समाजवादी पार्टी का पहला पूर्ण अधिवेशन 21 से 22 अक्टूबर 1934 को बम्बई में आयोजित किया गया और सोशलिस्ट पार्टी के गठन का कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पंडित जवाहरलाल नेहरू तथा नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने समर्थन किया, लेकिन कांग्रेस के भीतर दक्षिणपंथी नेताओं ने जो है इसका विरोध किया। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे, दो स्टेटमेंट के साथ बताइए कौन सा करेक्ट होगा। 1936 में हस्ताक्षरित बम्बई मैनिफेस्टो प्रत्यक्ष रूप से समाजवादी आदर्शों के प्रतिपादन का विरोधी था और इसको समस्त भारत में बृहद व्यापारिक समुदाय का सहयोग मिला था। क्या इसको पूरे भारत में बृहद व्यापारिक समुदाय का सहयोग मिला था बम्बई मैनिफेस्टो को? बिल्कुल।
बिल्कुल ये करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट। तो मई 1936 में घोषित एवं हस्ताक्षरित बम्बई मैनिफेस्टो प्रत्यक्ष रूप से समाजवादी आदर्शों के प्रतिपादन का विरोधी था और यही कारण था कि इसको समस्त भारत में, पूरे भारत में वृहद व्यापारिक समुदाय का सहयोग मिला था। लोकनायक के नाम से कौन जाना जाता है? देखिए, बापू के नाम से तो महात्मा गांधी जाने जाते हैं, नेताजी के नाम से सुभाष चंद्र बोस जाने जाते हैं, लोकनायक के नाम से जाने जाते हैं जयप्रकाश नारायण। तो जयप्रकाश नारायण को लोकनायक के नाम से जाना जाता है। 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान इन्होंने राम मनोहर लोहिया और अरुणा आसफ अली के साथ मिलकर गुप्त रूप से भारतीय जनता को संगठित किया था और अप्रैल 1946 में जयप्रकाश नारायण की जेल से रिहाई के बाद जयप्रकाश दिवस भी मनाया गया था। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आ जाइए। उन्नीस सौ चौंतीस में पटना में अखिल भारतीय कांग्रेस समाजवादी पार्टी का संयोजक कौन था? बताइए। उन्नीस सौ चौंतीस में पटना में अखिल भारतीय कांग्रेस समाजवादी पार्टी का संयोजक कौन था? जयप्रकाश नारायण थे। तो उन्नीस सौ चौंतीस में पटना में अखिल भारतीय पार्टी, अखिल भारतीय कांग्रेस समाजवादी पार्टी के संयोजक जयप्रकाश नारायण थे और इस सम्मेलन में जयप्रकाश नारायण को पार्टी का महासचिव तथा आचार्य नरेंद्र देव को अध्यक्ष चुना गया था। उल्टा बोल दिया था क्या ऊपर? पहले सही बोला था, ठीक है, उसके बाद गलत बोल दिया। सही कर लीजिए, सुधार कर लीजिए। जो अध्यक्ष थे वो आचार्य नरेंद्र देव थे, ठीक है, और जयप्रकाश नारायण जो थे वो पार्टी के महासचिव थे, याद रखिएगा। और इन नेताओं ने युवा वर्ग को कम्युनिस्ट पार्टी की ओर से जाने से रोकने के लिए कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना की थी। फिर से सुन लीजिएगा, इन नेताओं ने युवा वर्ग को कम्युनिस्ट पार्टी की ओर से जाने से रोकने के लिए कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। उन्नीस सौ सैंतीस में संपन्न विधानसभा चुनाव में इंडियन नेशनल कांग्रेस को किस प्रांत से पूर्ण बहुमत मिला था? देखिए, उन्नीस सौ सैंतीस का चुनाव पहला चुनाव था, वो कई कई बार प्रश्न पूछा गया है। आप याद रखिएगा उन क्षेत्रों को जहाँ पर कांग्रेस जीती थी और उन क्षेत्रों को भी याद रखना है जहाँ पर कांग्रेस हारी थी, यानी सरकार नहीं बना पाई थी, ठीक है, दूसरी पार्टी ने वहाँ पर सरकार बनाई थी। तो आगरा में तो कांग्रेस को बहुमत मिला था, पूर्ण बहुमत। अवध के संयुक्त प्रांत में मिला था, मध्य प्रांत बरार में मिला था, बिहार में भी मिला था, उड़ीसा में मिला था, मद्रास में मिला था। नहीं मिला था तो असम में नहीं मिला, पंजाब में नहीं मिला, ठीक है। तो ये सारे के सारे हो जाएंगे। तो देश में पहली बार चुनाव हुए थे उन्नीस सौ सैंतीस में और इसके लिए उन्नीस सौ पैंतीस में यानी दो साल पहले ब्रिटिश संसद ने भारतीयों को प्रांतीय शासन के प्रबंधन का अधिकार दिया था, ठीक है, जिसकी वजह से पहली बार भारत में चुनाव कराए गए थे। और कांग्रेस को आगरा, असम के संयुक्त प्रांत, मध्य प्रांत में बरार जो वर्तमान में मध्य प्रदेश है, मद्रास, उड़ीसा, बिहार में पूर्ण बहुमत प्राप्त हुआ था और इस तरह केंद्रीय व्यवस्थापिका सभा में कांग्रेस सबसे बड़े दल के रूप में उभरी थी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए, तेरहवां प्रश्न है, उन्नीस सौ सैंतीस के चुनाव के पश्चात यूपी में गठित मंत्रिमंडल को, मंत्रिमंडल में किसको वित्त विभाग सौंपा गया था? बताइए। उन्नीस सौ सैंतीस के चुनाव में यूपी में गठित मंत्रिमंडल में किसको वित्त विभाग सौंपा गया था? रफ़ी अहमद किदवई को, ऑप्शन नंबर बी। तो उन्नीस सौ सैंतीस में संपन्न प्रांतीय विधानसभा चुनावों में वर्तमान उत्तर प्रदेश, ठीक है, अर्थात तत्कालीन संयुक्त प्रांत उस समय का अवध का, कुल 228 स्थानों में से 134 स्थानों पर कांग्रेस को जीत हासिल हुई। और संयुक्त प्रांत में, ठीक है, अवध के संयुक्त प्रांत में कांग्रेस ने अकेले ही सरकार बनाई। इस सरकार में प्रधानमंत्री कौन था? गोविंद वल्लभ पंत। कानून और न्याय मंत्री कैलाशनाथ काटजू को बनाया गया था और वित्त विभाग था रफ़ी अहमद किदवई के पास, याद रखिएगा। ठीक है, फिर से सुन लीजिएगा, अवध के संयुक्त प्रांत में जब कांग्रेस जीती तो प्रधानमंत्री कौन? गोविंद वल्लभ पंत। न्याय मंत्री, कानून मंत्री कौन? कैलाशनाथ काटजू। वित्त विभाग किसके पास? रफ़ी अहमद किदवई के पास। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। उन्नीस सौ सैंतीस में जब भारत में लोकप्रिय सरकारें बनी तो किसान आंदोलन को उनसे कोई प्रोत्साहन नहीं मिला, क्योंकि क्यों नहीं मिला? सरकारों को जब प्रांतों में सत्ता मिली तो उन्हें कई व्यवहारिक समस्याओं का सामना करना पड़ा, इसलिए सी। तो देखिए उन्नीस सौ सैंतीस में जब भारत में लोकप्रिय सरकारें बनी तो किसान आंदोलन को उनसे कोई प्रोत्साहन नहीं मिला, क्योंकि सरकारों को जब प्रांतों में सत्ता मिली तो उन्हें कई व्यवहारिक समस्याओं का सामना करना पड़ा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए, अंतिम प्रश्न है, फरवरी उन्नीस सौ सैंतीस के चुनावों के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? उन्नीस सौ सैंतीस में हुए थे चुनाव, तो उन्नीस सौ सैंतीस ये तो बोनस ही मिल गया एक तरह से। कांग्रेस ने चुनाव में भाग लिया, बिल्कुल भाग लिया, जीती भी थी कई क्षेत्रों से। कांग्रेस छः राज्यों, ठीक है, कांग्रेस ने छः राज्यों में सरकार का गठन किया, नहीं छः राज्यों में सरकार बनाई, छः में बनाई थी, पाँच में, छः में बनाई थी। इसे बंगाल में बहुमत नहीं मिला था, बंगाल में नहीं मिला, असम में नहीं मिला, ठीक है, बिहार में, मद्रास में, इन सब में जीते थे। तो देश में पहली बार चुनाव हुए थे उन्नीस सौ सैंतीस में, इसके लिए दो साल पहले यानी उन्नीस सौ पैंतीस में ब्रिटिश संसद ने भारतीयों को प्रांतीय शासन के प्रबंध का अधिकार दिया था, जिसकी वजह से पहली बार भारत में चुनाव हो सके। कांग्रेस को जो है आगरा में, अवध के संयुक्त प्रांत में, ठीक है, मध्य प्रांत बरार जो वर्तमान का मध्य प्रदेश है, मद्रास में, उड़ीसा, बिहार में पूर्ण बहुमत प्राप्त हुआ था। इस तरह केंद्रीय व्यवस्थापिका सभा में कांग्रेस सबसे बड़े दल के रूप में उभरी थी। देखिए, कांग्रेस को अंग्रेजों की ओर से यह भरोसा मिला हुआ था कि जो सरकार वह गठित करेगी उसमें गवर्नर जनरल बिना वजह से हस्तक्षेप नहीं करेंगे।
इसके बाद क्या हुआ, कांग्रेस ने आठ प्रांतों में अपनी सरकारें बनाई, ठीक है। सिंध में, उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत। अगर असम की बात करें तो असम में जो है मिला जुला मंत्रिमंडल था, ठीक है। सिंध में, उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत में और असम में मिला जुला मंत्रिमंडल गठित हुआ, मतलब कांग्रेस ने सरकार नहीं बनाई। पंजाब में कांग्रेस ने सरकार नहीं बनाई, यूनियनिस्ट पार्टी ने बनाई। और बंगाल में भी कांग्रेस ने सरकार नहीं बनाई, कृषक प्रजा पार्टी और मुस्लिम लीग ने मिलकर सरकार बनाई थी बंगाल में, ठीक है। तो इन क्षेत्रों का नाम याद रखिएगा, ये प्रश्न पूछे जाते आए हैं कि कहाँ सरकार बनाई कहाँ नहीं बनाई। बंगाल बड़ा रखते हैं कंफ्यूज करने के लिए, तो बंगाल में कांग्रेस नहीं जीती थी, ठीक है, क्योंकि बंगाल में तो कृषक प्रजा पार्टी की सरकार बनी थी। बाकी असम में बनाई, आगरा में, बिहार में, उड़ीसा में, मद्रास में, ठीक है, संयुक्त प्रांत और मध्य प्रांत। तो ये पंद्रह प्रश्न थे Modern History के, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। धन्यवाद।